Hello everyone, this side Dr. S.K Singh. I have done my MBBS from Maulana Azad Medical College. आज हम बात करेंगे एमपॉक्स यानी मंकी पॉक्स के बारे में और जानेंगे कि इसकी हिस्ट्री क्या है और ये कितना आउटब्रेक हो चुका है अभी, और क्या हमें इससे घबराना चाहिए, क्या हमें अभी से ही बाहर जाना छोड़ देना चाहिए, क्या हम अगर नीट की तैयारी कर रहे हैं तो हमें इंस्टीट्यूट में नहीं जाना चाहिए। सारी चीज़ इस वीडियो में मैं बताऊंगा पूरे फैक्ट के साथ। अभी अभी रिसेंटली mpox outbreak पे एम्स ने ट्रीटमेंट इशू किया है कि अगर कोई भी पर्सन एमपॉक्स से सस्पेक्टेड है तो उसको आप ट्रीटमेंट क्या दोगे। तो ये ये जो है एडवाइजरी जारी किया है टॉप थ्री गवर्नमेंट हॉस्पिटल दिल्ली के, जैसे कि Lady Hardinge Medical College, Loknayak hospital, Baba Baba Saheb Ambedkar hospital, इसके लिए उन्होंने गाइड किया है। Even the government, even the World Health Organization surrounding its highest level of alarming, highest level of alarming declare mpox earlier refers to the monkeypox is a public health emergency. ये पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी लागू हो चुका है। ये बहुत बड़ा चीज़ होता है जब डब्ल्यू एच ओ ऐसी बात कहती है कि वो पब्लिक इमरजेंसी है, तो इसका मतलब इसका आउटब्रेक बहुत ज़्यादा है, इसको इतना लाइटली नहीं लेना चाहिए। Of international concern last week in view to the prevalence and spread across many part of Africa. अभी आप देखेंगे तो इसके case maximum to maximum Africa में है, बट ये अफ्रीका में ही लिमिटेड नहीं है, इंडिया में भी इसके केसेस रिपोर्टेड हैं। इसके बारे में भी बात करेंगे। W Health Organization surrounded its high level of alarm declare the mpox early refer the monkey pox, ये इसी के बारे में बात कर रहे हैं। और ये एक एनिमल्स के थ्रू भी आया है और एनिमल्स टू एनिमल्स भी फैल सकता है। और इसके symptoms कुछ महीनों पहले ही और भी ज़्यादा देखने को मिला है, जिसमें स्किन में रैशेस वगैरह है और इसके सिम्टम एग्जैक्टली स्मॉल पॉक्स ही जैसा है, क्योंकि ये वायरस उसी के Class से संबंधित होता है। ऐसा माना जाता है एटलीस्ट वन लाख के आसपास केसेस मिले हैं एमपॉक्स के और करीब 208 लोग मर चुके हैं due to the mpox has been reported last uh, reported from 116 countries since 2022. According to WHO data, since 2022, uh, 30 cases has been reported in India. Last cases were detected in March 2024. एक बच्चे में जो कि यूएई से केरला आया, इसके बारे में भी हम जानेंगे कि उसके साथ क्या हुआ, कैसे हुआ। अब आइए हिस्ट्री समझते हैं। एक डॉक्टर होने के नाते मैं इसके बारे में और ज़्यादा डिटेल बताऊंगा ताकि आप समझ पाएँ कि इसका नेचर क्या है, इससे बचा कैसे जाएगा। देखिए, हवा क्रिएट नहीं करना है, हमें सावधानी बरतनी है।
कोई भी बीमारी एक लॉजिकल चीज़ से देखेंगे तो कोई भी बीमारी को अगर हवा क्रिएट कर दिया जाए तो बहुत ज़्यादा खतरनाक हो सकता है। तो इसे संभलना है, बचना है, सुरक्षित रहना है और जानकारी अगर आपके पास हो जाए तो इसको और करना आसान हो जाएगा। तो आइए हिस्ट्री से समझते हैं कि करीब उन्नीस सौ नाइनटीन फिफ्टी एट डेनमार्क में जब पोलियो वैक्सीन पे स्टडी चल रहा था, पोलियो वैक्सीन पे स्टडी चल रहा था, अगर आप बायो के स्टूडेंट हो तो आपको पता होगा कि किसी भी वैक्सीन को अगर हम ह्यूमन के लिए बनाते हैं तो उसके ट्रायल किसी एनिमल्स पे करते हैं और सबसे ज़्यादा ट्रायल ट्रांसजेनिक रैट पे होता है। बट वैक्सीन जो पोलियो वैक्सीन है उसका ट्रायल रैट पे नहीं मंकी पे हुआ था। और ये अगर आप बायो पढ़ते होंगे तो बायोटेक्नोलॉजी में आपने पढ़ा होगा। तो बहुत सारे अलग-अलग मंकी बुलाए गए, सिंगापुर से मंकी बुलाया गया, तो सारे लैब के अंदर सारे मंकी को इकट्ठा किया गया और उस पर पोलियो के वैक्सीन के ट्रायल शुरू हुए। जो साइंटिस्ट थे जो पोलियो के वैक्सीन बना रहे थे उन पे इंजेक्शन दे रहे थे और देख रहे थे कि पोलियो वायरस इसके शरीर में अगर आता है तो क्या वो वैक्सीन उससे लड़ पाता है कि नहीं लड़ पाता है। क्योंकि वैक्सीन का एक ही मकसद होता है कि अगर हमारे शरीर में वो वायरस आता है तो हमारे अंदर उसके खिलाफ एंटीबॉडी बन जाती है और ये एंटीबॉडी उस वायरस को किल करती है। तो ऐसे रिसर्च चल रहा था, तो एक मंकी कुछ स्पेसिफिक उसके सिम्टम नज़र आ रहे थे जिसमें जैसे फीवर, जैसा फीवर, मसल एक, आ, वैसे सिम्टम आ रहे थे। तो उनको अलग से उसके ब्लड के सैंपल को निकाला गया और देखा गया कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है, क्यों वो मंकी बहुत सुस्त है और उसको फी, फीवर वगैरह हो रहा है। तो उन्होंने देखा कि कुछ, कुछ इसके ब्लड के सैंपल में कुछ वायरस है और उन्होंने वहीं पे उसका नाम रख दिया मंकी, मंकी पॉक्स, राइट, क्योंकि मंकी में सबसे पहले मिला था। तो ड्यूरिंग द पोलियो वैक्सीन, है ना, during the polio vaccine the first monkey, uh, the, there is a one monkey suffer from the different, uh, the different illness, different virus, and the skin lesion को चेक किया गया। वहाँ के साइंटिस्ट ने उसने देखा कि उसके ऊपर स्किन में लीजन भी हो रहे थे, तो उस लीजन को चेक करके उन्होंने वहीं पे उसका नाम कर दिया। तो आपको पता चल गया कि नाम इसका कहाँ से आया है। So there is a new pox identified and their name is Mpox. M is nothing but it's a monkeypox, right? After seven decades, 70 साल बाद क्या हुआ कि ये वायरस तो आइडेंटिफाई हो गया, बट ये वायरस उस समय किसी भी ह्यूमन में फैलने के एविडेंस नहीं थे। सत्तर दशक, सात दशक बाद, सत्तर साल बाद अफ्रीकन के एक स्टेट था, ठीक है, अफ्रीका के एक वो था, मैं इसका नाम मैंने यहाँ लिखा है, that is a Democratic Republic of Congo. वहाँ की जो पर्टिकुलर ट्राइब थे, है ना, पर्टिकुलर ट्राइब थे, तो वो लोग बहुत फ्रेंडली थे मंकी के उसमें मंकी को पालते थे और, और उनके साथ बहुत फ्रेंडली थे। तो एक बच्चे में, नौ साल के बच्चे में ये वायरस एंटर हुआ, क्योंकि मंकी में वो डॉर्मेंट स्टेज में होता है, डॉर्मेंट मतलब इनएक्टिव स्टेज में होता है, और जैसे ही वो क्रॉस हुआ किसी दूसरे शरीर में आया तो देर विल बी एक्टिवेटेड. अब क्या हुआ कि इतना वो ज़्यादा वायरस प्रोमिनेंट नहीं था, खतरनाक नहीं था, वो बच्चा बिल्कुल खेल कूद रहा था, कोई दिक्कत नहीं, और ये वायरस उसके शरीर में एक लैब की तरह काम कर रहा था। And they start mutant. Virus का एक नेचर बहुत ही खतरनाक है कि वायरस वो म्यूटेंट होता है, मतलब अपना रूप रंग बदलता है। हमारे पास जितने भी वायरस के वैक्सीन अवेलेबल होते हैं वो पर्टिकुलर स्ट्रेन बेसिस पे होते हैं। हम किसी स्ट्रेन के अगेंस्ट वायरस के वायरस के अगेंस्ट हम वैक्सीन बनाते हैं, बट अगर बहुत जल्दी जल्दी रैपिड वो अपना रंग रूप बदलेगा तो हमारे पास वैक्सीन उसके खिलाफ काम नहीं करेगी। उस बच्चे में इतना ज़्यादा म्यूटेंट हो चुका कि अब वो वायरुलेंट हो चुका था, वायरुलेंट मतलब जानलेवा हो चुका था, और उस बच्चे की वहाँ पे मौत हो गई। And they infected and mutant and causes the death of this tribe boy in Africa, right? This virus is basically classified into the two type, that is clade 1 and clade 2. ये दो टाइप के वायरस होते हैं, क्लैड 1 और क्लैड 2। कॉन्गो बेसिन क्लेड इसे बोला जाता है फर्स्ट को, राइट। और फर्स्ट वाला जो होता है बहुत फैटल होता है, बहुत सीवियर होता है, बहुत जानलेवा होता है। इसकी फैटलिटी रेट जो है दस परसेंट है, यानी अगर मान लो कि सौ लोग इन्फेक्टेड है तो इसमें दस लोग निपट जाएंगे, चले जाएंगे। तो ये बहुत फैटल है, ये अगर आ गया तो खतरनाक है। बट ये अभी ऐसा देखा जाता है, डब्ल्यू एच ओ ने अभी तक देखा है कि क्लेड वन की स्प्रेड बहुत लिमिटेड है, बट क्लेड टू जो होता है ये फैल रहा है, ठीक है। तो that is a West America clade, mild symptom के साथ आता है और इसके इसके खिलाफ हमारी इम्यूनिटी डेवलप हो जाती है। अब ये इम्यूनिटी डेवलप का मतलब क्या होता है, देखिए आपने देखा होगा, सुना होगा कि पल्स पोलियो है ना, पल्स पोलियो यानी पोलियो अभियान, एक पर्टिकुलर डे सेलेक्ट करते हैं और उसी दिन जितने भी बच्चे हैं उनको पोलियो देते हैं। अगर जो बच्चा उससे इम्यूनाइज नहीं हो पाता है तो एक हर्ड इम्यूनिटी होती है, यानी पब्लिक में उसके अगेंस्ट इम्यूनिटी डेवलप हो जाती है। एंड ऐसे ही क्लैड टू में बहुत सारे ऐसे लोग हैं अफ्रीका के, इंडिया में तो खैर नहीं, तो उसके अगेंस्ट इम्यूनिटी डेवलप हो चुका है। बट आपको पता है, अभी मैंने बताया कि वायरस में म्यूटेंट होता है, उसमें बदलाव देखा जाता है। इसी म्यूटेंट के वजह से, इसी म्यूटेंट के वजह से अगर आपके अंदर हर्ड इम्यूनिटी भी डेवलप हो जाए, बट अगर वायरस म्यूटेंट हो चुका है, अपना रंग और रूप बदल चुका है, तो आपको ये डेड कर सकता है, आपको बीमार कर सकता है। हालांकि इसकी फर्टिलिटी रेट सिर्फ वन परसेंट है, यानी बहुत ही कम फर्टिलिटी रेट है, बट स्प्रेड बहुत जल्दी होता है। तो इसकी इसकी कहानी यहीं से शुरू हो रही है, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो, वहाँ से एक ट्राइब पॉपुलेशन में ये बीमारी फैली और आज के समय हर एक हर एक देश में ये फैल चुका है, चाहे वो अफ्रीका हो, एशिया हो या मिड ईस्ट के देश हो या यूरोप हो, हर जगह इसके अब नए नए स्ट्रेन मौजूद हैं। अभी हम इंडिया की बात करें तो इंडिया में एक यूएई से बच्चा आया, हालांकि यूएई अफ्रीका का पार्ट नहीं है। अभी हमने देखा कि ये अफ्रीका में बहुत ज़्यादा कॉमन कॉमन है, बट यूएई अफ्रीका का पार्ट नहीं है। इसका मतलब वो बच्चा किसी अफ्रीकन पॉपुलेशन के साथ या किसी अफ्रीकन पीपल के साथ कॉन्टामिनेट में आया होगा यूएई में, और फिर जब वो अपने भारत देश में आया, केरला में आया, तो उसके अंदर स्प्रेड वाली क्षमता थी। अभी वो स्प्रेड कर रहा था, करीब करीब 25 लोगों को वो इन्फेक्टेड किया और उसमें से एक की मौत हो गई। अभी तक भा, भारत में यही स्टेटस है। अभी 25 लोग में 24 लोग कहाँ गए, उनका क्वारंटाइन हुआ कि नहीं हुआ, वो आइसोलेट हुए कि हुए कि नहीं हुए, ये डाटा अभी तक मौजूद नहीं है। इसका मतलब ये है कि भारत में भी पैर पसार चुका है। अब अभी इतना ज़्यादा स्प्रेड नहीं हुआ है, बट भारत में इसके भी केसेस अभी मौजूद हैं, तो आपको सतर्क सुरक्षित रहना बहुत ज़रूरी है। और अभी से मैं कहता हूं कि आप भीड़ भाड़ वाले इलाकों में कम से कम जाएं। और जैसे हम कोविड की तरह बचाव करते थे, मास्क लगाते थे, प्रॉपर सैनिटाइजेशन करते थे, दूरी बना के रखते थे, एग्जैक्टली ऐसे ही करना है, क्योंकि कोई भी वायरस का स्प्रेड ऐसे ही होता है। इवन कॉमन कोल्ड की बात करें तो उसका भी स्प्रेड ऑलमोस्ट ऐसा ही होता है। तो ये जीनस ऑर्थोपॉक्स वायरस से है, है ना, और वो हर जगह सर्वाइव कर सकता है। डार्क, कूल, लो ह्यूमिडिटी जो हमारे भारत में भी अवेलेबल है उसमें भी सर्वाइव कर सकता है। सिम्टम की बात क्या करें कि कैसे आपको पता चलेगा कि मुझे यही बीमारी हुई है, तो सिम्टम के बेसिस पे क्लैड वन बहुत ज़्यादा सीवियर है, फैलता है और ये डेडली हो सकता है, इसकी फैटलिटी रेट ही दस परसेंट है, but clade two less severe होता है। तो कोई भी वायरस या कोई भी बीमारी तीन स्टेजेस में हम इसे डिफाइन करते हैं कि वायरस आपके शरीर में एंटर होता है और वो वायरस आपके शरीर में मल्टीप्लाई करता है, उसको हम कहते हैं इंक्यूबेशन पीरियड। इंक्यूबेशन पीरियड का मतलब ये होता है कि कोई भी वायरस आपके शरीर में आया, वो स्टार्ट करा, अपना नंबर को बढ़ाया और अभी साइन एंड सिम्टम अभी आ नहीं रहे। इंक्यूबेशन पीरियड एक आ, मतलब ऐसा फेज होता है जिसमें वायरस मल्टीप्लाई करता है। अब उसके बाद आपके साइन एंड सिम्टम आते हैं। तो इसके मेनली तीन स्टेजेस में हम इसे डिवाइड करते हैं। Stage one that is a incubation period, इसमें वायरस मल्टीप्लाई हो रहा है। Stage two is a prodrome stage, इसमें आपके साइन एंड सिम्टम डेवलप होंगे। इसके sign and symptom exactly flu की तरह होते हैं। कॉमन कोल्ड मान लीजिए, कोविड का मान लीजिए, जिसमें आपको फीवर होगा, वीकनेस होगा, हेडेक होगा, कफ होगा, बट इसमें खास बात यह होती है कि लिम्फ एडिनोपैथी होगा। हालांकि lymphadenopathy is a moreover there is also the bacterial infection like the TB, कुछ हॉजकिंस लिम्फोमा वगैरह में भी होता है, बट इसमें लिम्फ एडिनोपैथी होता है जहाँ पे लिम्फ नोड स्वेल हो जाते हैं। हमारे हर जगह बॉडी के हर जगह पे लिम्फ नोड होते हैं, वहाँ पे स्वेलिंग हो जाता है। और अगर आपको लिम्फ नोड के साथ कोई वायरस फ्लू लाइक इलनेस है तो आपको डॉक्टर के डॉक्टर के पास जरूर जाना चाहिए। और थर्ड स्टेज, अगर आप इसे इग्नोर कर देते हैं, इसे छोड़ देते हैं कि चलो ये तो नॉर्मल वायरल है, तो तीसरा स्टेज आता है that is the rashing. Rash rash पूरा बॉडी के ऊपर रैश होने लगेगा। आपको पता है कि हमारे एपिथेलियल सेल्स होते हैं, तो वहाँ पे सबसे पहले मैक्यूज बनेगा, छोटे-छोटे दाने से जैसे बनेंगे, फिर वो दाने थोड़े बड़े होने लगेंगे, that's become a papules, और बड़े होके उसके अंदर जो है पानी जैसा भरने लगेगा, वेसिकल्स होने लगेगा और वो फटने लगेंगे, यानी पोस्ट्यूल्स जैसे होने लगेंगे। आप देख सकते हैं इस स्क्रीन के ऊपर अर्ली वेसाइकल्स होगा, फिर पोस्ट्यूल्स में कन्वर्ट होगा, फिर ये थोड़े से बड़े होने लगेंगे, पानी भरेगा, फटेगा, मवाद जैसे आने लगेगा, और फिर वो रिकवरी स्टेज में चला जाएगा। ठीक है, रिकवरी के स्टेज में तब जाएगा जब इसका इलाज मिल पाएगा। और हम यहीं से यहीं से सैंपल कलेक्ट करते हैं और यहीं से हम सैंपल कलेक्ट करते हैं और इस सैंपल को हम पीसीआर के लिए भेज देते हैं, है ना, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन के लिए भेज देते हैं, और वहाँ से हम आइडेंटिफाई करते हैं कि इसे एमपॉक्स है या नहीं है। तो अगर बॉडी पे इस समय आपको स्किन रैशेस हो रहे हैं तो तुरंत डॉक्टर के पास मिलना चाहिए। डब्ल्यू एच ओ गाइडलाइंस दी है, दी, दिया है सारे विश्व को कि इससे घबराना नहीं है, बस सुरक्षित रहना है, अपने पर्सनल हाइजीन को मेंटेन करना है, भीड़ भाड़ वाले इलाके में नहीं जाना है, प्रॉपर मास्क लगा के रखना है, सैनिटाइज करते रहना है और किसी भी स्ट्रे एनिमल्स को टच नहीं करना है, क्योंकि एनिमल्स में भी इसके स्ट्रेन मिलते हैं, तो किसी भी स्ट्रे एनिमल से टच नहीं रखना है। अगर आप इन्फेक्टेड हैं, अगर आप पॉजिटिव हैं तो तभी आप घबराइए मत, अपने आप को आइसोलेट करिए, अपने फैमिली मेम्बर को दूर रखिए, है ना। कोई भी सलाइवा, सीरम या कोई भी ब्लड ब्लड कॉन्टैक्ट नहीं होना चाहिए, सेक्सुअल एक्टिविटी भी नहीं होनी चाहिए, है ना। वैक्सीन अभी अवेलेबल है इसका, तो इसलिए ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। कोविड का कोई भी वैक्सीन नहीं था, को, कोविड का कोई भी प्रोटोकॉल हमारे पास नहीं था, बहुत नया था, ये नया बीमारी नहीं है, तो इसलिए आपको बच घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। There is a vaccine which is called M V A B N, they are available. और आपको पता होना चाहिए कि अमेरिका में बहुत सारे वैक्सीन उन्होंने रिजर्व कर लिया है, ठीक है। हालांकि ये जैसे होता है ना कि जहाँ से ये फैल रहा है वहाँ के लोगों को अगर वैक्सीनेट करें, रूट कॉजेज़ पे काम करें, तभी हम इस बीमारी का इलाज ढूंढ पाएंगे। अगर आप सोचेंगे कि ये बीमारी हमारे देश में फैलेगा फिर हम अपने देश वालों को लगाएंगे, तो रूट कॉजेज़ पे तो आपने काम किया नहीं। कुछ ऐसा हो गया कि आपने पानी का नल बंद नहीं किया और उस सरफेस के ऊपर पोछा लगा रहे हैं, उस पानी को आ, साफ कर रहे हैं, बट आपको रूट कॉजेज़ उस नल को बंद करना पड़ेगा जहाँ से पानी आ रहा है। तो हम आपको पता है कि हमारा देश पूरे विश्व में फार्मेसी में नंबर वन है और हमारे भारत ज़रूर ही जल्द ही अफ्रीका के उन लोगों को ज़रूर वैक्सीन देगा, उनको दवाई भेजेगा ताकि वो लोग ठीक हो पाएँ और ये स्प्रेड को रोक पाएँ, क्योंकि हमें पता है कि हम एकता में विश्वास करते हैं और हमारा देश मेडिकली बहुत इम्प्रूव है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें उन लोगों को जो लोग डरे हुए हैं, और इवन अपने फैमिली ग्रुप में शेयर कर दीजिए ताकि एक्चुअल बेसिक फैक्ट जो डॉक्टर द्वारा बताई गई है उनको पहुंच सके, क्योंकि यूट्यूब पर ढूंढेंगे तो बहुत सारे वीडियो आपको मिल जाएगी, बट आपको डॉक्टर के द्वारा बताए हुए सारे चीज़ें बहुत कम मिलेंगी। तो इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर शेयर करिए। Thank you.